हेलोई फ्रेंट्स ! कैसे हो आप ? हाई हो ! आप अच्छे हो ! फ्रेंट्स ! मैं आज ढहा रही हूं grocery store ! मैं आपको दिखाती हूं कि यहां पर किस तरह की क्या क्या चीजे होती है तो वैसे तो सब लोग में इट से बोलते रहते हैं मुम्ही बोलते हैं किले लेशन वाले बोलते रहते हैं, की हमें भी दिखाओ वहां पर लुह किस तरह इस सबजी हैं, क्या-क्या होती हैं, कितना रमोई का प्राइज होता है टो फिर मैंने सूचा चलो आज मैं आपको दिखाइ दिती हूं फिर आप बताना कि कितनी चीज कितने की होनी चाहिए, कितनी सच्थि है, कितनी महंगी है यहांपे हर तरह की चीज़े मिल जाती है इसली तो हम लोगों को किया कि इंडिया है तो हमें आलू प्यास ट् vine जाद تपया है और इस इंचीजों के वेराईटी भी काफी है सिते ऑपिक दहती हूं दिखातीओ कि कि इन चीजों की इचाची वाराईटी एंज में दो फौफरेंड्स चलिए मैं आपको ले कर चलती हूं अपन यह हम आगे हैं यह है ग्रॉसरी स्टोर एल्डी स्टोर यह हमारे घर के थोड़े पास ही है तो हम यहां पर अक्सर अपना मिल्क वगरा वेजिटेवल्स वगरा ले जाते हैं तो चलिए फ्रेंड्स हम अंदर चलते हैं लावे आगे आगे भाग रही है उसको बहुत अच्छा बिस्किट की वराइटी बहुत जाद है यहां पर यह कुछ जाना पिछाना सा लग रहा है यह उर्यो बिस्किट है देखिए 4 डॉलर का है यह बिस्किट की वराइटी इतनी है की बहुत जादा देखे फ्रेंट्स यहां से ब्रैड सक्षिन स्टार्ट होता है और इतने सारे आप्शन है कि मैं तो कन्फिज हो जाती हूं कि कौन सा ब्रैड लेना चाहिए और कौन सा नहीं देखे फ्रेंट्स यह बेगल है यह भी एक डिफ्रेंट टाइप के ब्रैड होते हैं जैसे पाव होते हैं वैसे ही कुछ है लेकिन इसकी शेप डिफ्रेंट टाइप की है यह राउंड शेप का होता है और बीच में एक होल होता है और यह देखे 1.49 डॉलर का है यह बेगल में बैने बी कई डाइप के हैं यह वाले ट्लेइन हैं तो यह 2.79 डॉलर के हैं यहां पर ब्रैड की बहुत बहुत ज़ाद है वैराइटी है दिए ये वेजराड बैर लिए और यह देखे अर यह देखे फैंड और यह देखे और यह देखे फैंड यह हैं 4.59 डालर के इत्री पॉंट 9 इन यह वाले ब्रैड देखे यह वाले ब्रैड विद होल ग्रेन आ किसमें काफी सार गेम हूं चावल और बाकी कई सारी चीज़े थावत होती है वैसे ये वाला ब्रैड मुझे कुछ खास पसंद नहीं है और फ्रेंड्स ये है नान नान भी कई तरह के है ये भी देखिए एक तरह की ब्रैड ये हैं ये हमारे होट डॉग टाइप खूते हैं और परटा की कितनी सारी वाराइटी है समझ में ही नी आता है ये वी दिखो हूल ग्रीन ब्रैड की एक ही नई वाराइटी है मैं आपको दिखाती हूं बनाना मेरी छोटी बेटी को बनाना काफी अच्छ लगते हैं और यहां दर्जन में नहीं मिलते हैं यहां पर पॉंट के हिसाफ से मिलते हैं यह देखें गोभी एक फूल गोभी पर पीस लगबग 3 डॉलर का होता है यह सलजन इसको रेड डिश बोलते हैं यह पालक है लगबग 500 ग्राम का पैकेट होता है और यह कफी छुट-छुटे पत्ते होते हैं यह बिल्कुल फ्रेश होता है यह मतलब डेड डॉलर का आ जाता ह है 100 रुपे का हाइसोग्राम और यह सैलेड है इसमें डिफ्रेंट टाइप की सब्जियां है और लगबग एक डॉलर का आ जाता है देखें यह ब्रॉकली है देखें कितने अच्छे से इनको रैप किया हुआ है इस तरह से यह काफी कि दिनों तक बिल्कुल फ्रेश रहती ह है और यह लगबग 2.39 डॉलर की है मतलब 200 रुपे की अधा किलो आती है यह है बैबी केरेट इच्छोटा पैकेट होता है और एक डॉलर का आ जाता है अब मैं आपको दिखाती हूँ सेब के सेब की कितनी वराइटी होती है जितनी वराइटी होती है उनके अलग अलगी प्राइज होते है तो देखें कम 6-7 तरह कि यहां पर सेब की वराइटी है फिर वह यह कोई खटा कोई मीठा कोई मतलब के अलग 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 फ्लेवर होत और बहुत फ्रेश और बहुती अच्छ होते हैं, यह थेखेंस, यह वाले सेफ, टौलर के हैं यह यह वाले 3 टौलर के हैं यह 4 lowest ग यह वाले 3 के हैं यह वाले 5 डौलर के हैं चलिए friends मैं आपको आलू की वराइटी दिखाती हो, यह देखे अलू भी हांपर कई तरह की वराइटियों में यह देखे रोस्टिक पटैटों और यह बेकिंग पटैटों टू पॉइंट डॉलर के उप यह यह है यलो पटाटो 2.99 की द्री डलर की यह 3 टाइप्स की ओनियन है वाइड ओनियन रेड ओनियन और यह यह लो रहा तो यह हैं कशिफल इनकी वी दो तरह की वराइटी है दिक एक टो एस तरह की है और एक इस तरह की है यह देखे फ्रेंट्स यह वही डॉलर सम्थिंग में पढ़ जाता है यहां पर जो चीजें होती है न वह बहुत फ्रेश रहती है उनको मतलब आराम से तुम में एक हफ्ते तक रह सकते हो और मतलब ऐसे लगती है साज ही हम लेकर आए मार्केट से तो इनक हुग अलग अलग भाईटी इनके भी अलग अलग तो कि कौन सा उस करना ना फिर वह सी शी एक्वाद लेलिता देखेंग मैं तुम इस यह नकीजय को बहुत श्युकि पैक घरा ओग ते थीक्टीज को कि बहुत रहना एंक 10 ल pak dipping बॉक्समें इनके लिक्ट नहoter होते हैं और यह देखिए टमाटर सुन्दर फ्रेश लग रहे हैं यह 1.95 का है तो लगबाग वही डेड़ सो दूसों के आसपास पढ़ते हैं यह देखिए यह हैं रोमा टमाटर यह हैं वन डॉलर के यह हैं एक टाइप के यह हैं 2.39 डॉलर के और यह है एक डॉलर का होता है इसकी चटनी बहुत अच्छी लगती है देखिए कितना बड़ा फ्रिज सेक्षन है इसमें अलग-अलग काटेग्री्स हैं जैसे कि यह वाला है डेरी का यह है मिल्क का देखिए फ्रेंट्स यहांपर मिल्क की काफी शारी वराइटी होती है और यहांपर जो दूद आता है वो कैन में आता है यह जो कहने होती है एक प्लास्टिक्क की होती है एक गैलन होती है एक गैलन का मतलब लगवग 4 लिटर होता है यहां पर दूद् यहां पर दूद् पंदर दिन तक हम स्टोर कर सकते हैं और देखिए फ्रेंट्स यह दही का सक्षन है इसमें colonies दफ्रें टैपस की दही है यहां पर लोगों की आल टाइम फैवरिट होती है यह दो लिटर की बोटल है और इसका प्राइज है वो लगबग 2.1 डॉलर है मतलब 160 रुपे की 2 लिटर लोगायकर है देखिए यह भी छावल कि भी कई सारी वर्याईटी है चोटे पैकिट्स भी आगाएं बड़े पैकिट्स भी है और यह इस त्सुखी लगण भी अइसे की अधिया प्लेवर है आई देखिए फोल्य आई मैं इस एका एक हम शेड़ी कर आऊ और बना लो है अलग अलग पैकिंग है साइज वाइज है और देखिए कितनी अलग अलग तरह से पैकिंग करी हुई है अलग अलग बॉक्सिज में अलग अलग क्वांटिटी में अलग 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 फ्लेवर में तो वही अलग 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 इनके प्राइज रेट है यह देखिए श्री हम अपने आराम से इंजाय कर रही है और यह बटर सेक्शन यह देखिए बटर भी अलग-अलग फ्लेवर में होए है अलग-अलग इसकी प्राइज रेट है यह फ्रूट्स है फ्रूट्स आइटम है जैं फ्रूट्स बटर यह सब इंस्टेंट आइटम से ब्रेकफास्ट का सक्षन है इसमें वही सब चीजह होती है इंस्टेंट लेकर आओ और बना लो देखिए इसमें पीजा भी यह यह सब फ्रूजन आइटम है अ कि मिल्स में भी फ्रूजन आइटम है प्रूजन आइटम से देखिए फ्रूजन टिक की आलो की फ्रूजन मटर फ्रूजन बीन और फ्रूजन वैज़ी टेवल्स होते हैं आप देखिए अब हमारी शॉपिंग हो गई है और हम चलते हैं घर के लिए अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक करें शेयर करें मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें थैंक यू सो माच